सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। सबसे पहले किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं पहले ही आपको डिस्क्लेमर बता दूं, प्रॉपर अपना एनालिसिस करो, उसके बाद आपको जो सही लगता है वही करना, हमारे बातों पे कुछ मत करना। हमारे तरफ से कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप हम कहीं भी नहीं प्रोवाइड करते हैं, तो इस बात का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। दूसरी बात, आप सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर सकते हो। लगातार आपको इंटरेस्टिंग वीडियोज़, इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलते रहते हैं। एंड सेकंड चैनल है, इसको भी जा करके आप चेक करो और सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी आपको लगातार वीडियोस एंड अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पता लगता रहता है। टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो, लगातार ग्लोबल मार्केट्स में क्या हो रहा है, अपने मार्केट में क्या हो रहा है, सब आपको यहाँ पे अपडेट्स मिलते रहते हैं, तो इसको भी जा करके आप ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा चैनल के, एंड इसके साथ आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो। आज हम बात करने वाले हैं exide इंडस्ट्रीज़ के ऊपर। बहुत क्लियर सेटअप, बहुत अच्छा सेटअप, और मतलब यहाँ पे एक बहुत परफेक्ट सेटअप यहाँ पे बनता हुआ हमें दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको देख करके समझ में आ गया होगा मैं क्या कहने वाला हूँ। This is pole and flag pattern, ठीक है, पोल एंड फ्लैग पैटर्न है या फ्लैग एंड पोल जो कह लो, पोल एंड फ्लैग ही कहते हैं वैसे तो, हाँ। लेकिन अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है और ये पैटर्न क्या है, थोड़ा समझते हैं इसको। बाकी देखो कंसेप्ट वही सेम है। कंसेप्ट सेम ये है कि जब भी स्टॉक एक टाइट रेंज में कंसोलिडेट करता है, उसके बाद जब ब्रेकआउट करता है तो एक बहुत अच्छा मोमेंटम आता है। बट इसी कंसोलिडेशन को हम अलग अलग जगह पे पुट करते हैं एंड कभी फ्लैग पोल एंड फ्लैग कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं तो कभी कुछ कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट समझते हैं सबसे पहले पोल एंड फ्लैग का। तो पोल फ्लैग, यहाँ पे ये पोल एंड फ्लैग हुआ, इसका जो ब्रेकआउट आता है वो ऊपर के साइड आएगा ऑब्वियसली, ठीक है। और यहाँ पे जो है जिस तरह से मोमेंटम यहाँ पे था उस तरह से ही मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने मिलेगा। जिस तरह से परसेंटेज गेन यहाँ हुआ, मतलब जितना परसेंट ये यहाँ से यहाँ तक ऊपर गया उतना ही परसेंट ये यहाँ से यहाँ तक ऊपर जाएगा। और ये जो कंसोलिडेशन है, ये कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन जितना टाइट होगा, जितना टाइट कंसोलिडेशन होगा उतने ही इसके मोमेंटम के चांसेस और बढ़ जाएंगे। और इसके बाद बहुत एक सिंपल आपको यहाँ पे एग्जांपल भी सेम वही देखने मिल रहा है कि यहाँ पे हमें एक बहुत अच्छा मोमेंटम देखने मिला। जस्ट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस कैंडल से ही मैं ले रहा हूँ, ठीक है, ये जो हाई वॉल्यूम कैंडल है यहाँ से मैं पिक कर रहा हूँ। अगर आप देखोगे ये आप लगभग कितने दिन हो गए, ये एक दो तीन चार पाँच छः छः सात दिन, आप सेवन ट्रेडिंग डेज में लगभग इसने फिफ्टी परसेंट गेन्स दिखाए, fifty percent gains in just seven trading days, ठीक है। तो आप समझ रहे हो यहाँ पे जो है कितना अच्छा मोमेंटम था यहाँ पे, और यही मोमेंटम मैं कह रहा हूँ आगे कंटिन्यू रहेगा इस कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट के बाद। आप अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी दिनों से कंसोलिडेट हो रहा है। अगर मैं डेज गिनने की एक बार कोशिश करूँ तो दिस इज़ अराउंड आप कह सकते हो फिफ्टीन डेज, मतलब टेन ट्रेडिंग डेज और फिफ्टीन टोटल डेज, ठीक है। तो ऑब्वियसली पंद्रह दिन से कंसोलिडेट कर रहा है, आधा महीना हो चुका है। एंड इसके बाद जो ब्रेकआउट आएगा उसमें यही सेम मोमेंटम, यही सेम मोमेंटम यहाँ पर और यही सेम जो परसेंटेज है, मतलब जो ये सेम डिस्टेंस है वही डिस्टेंस यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपल ये कर सकते हो कि आप सबसे पहले इसे मेज़र कर लो, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको टारगेट स्टॉप लॉस के बारे में बताता हूँ। देखो पैटर्न बहुत क्लियर हो गया आपको, ठीक है। मैं एक बार मंथली चार्ट पे आकर के आपको एक बार दिखाना चाहूँगा। आप देख सकते हो यहाँ पे ऊपर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है, कुछ नहीं है, और आज तक इतना वॉल्यूम नहीं आया है जो पिछले मंथ हमें देखने मिला था, ठीक है। इस मंथ भी हमें वॉल्यूम देखने मिल रहा है, ठीक है, बट पिछले मंथ बहुत ज़्यादा वॉल्यूम देखने मिला था। और आप देखो जब से स्टॉक लिस्ट हुआ है आज तक नाइनटीन नाइन्टी फोर फाइव से, नाइनटीन नाइन्टी फाइव से आज तक यहाँ पे इतना ज़्यादा वॉल्यूम देखने नहीं मिला है जो इस मंथ देखने मिला था। वीकली में भी जाओगे तो आपको वही सेम देखने मिलेगा। पिछले दो वीक्स, दो तीन वीक्स में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ रहा है, ठीक है। और अगर आप देखोगे ऊपर कोई भी लेवल नहीं है, तो आपको यहाँ पे कोई आ, सोचने की बात नहीं है कि यार यहाँ पे हमें अब रेजिस्टेंस है, सपोर्ट है, कुछ नहीं है ऊपर में, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे हम फिर से वही चीज़ अगर आप देखोगे डेली पर भी तो आपको वही सेम चीज़ आपको देखने मिलेगा कि यहाँ पे जो है आपको वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा देखने मिलेंगे। अभी वॉल्यूम्स कम हो चुके हैं एंड ये होना भी चाहिए कि जब स्टॉक कंसोलिडेट करता है तब लोगों का इंटरेस्ट कम हो जाता है। वही चीज़ जो भी एक बेसिक चीज़ है, जब भी स्टॉक कंसोलिडेट करता है उसका वॉल्यूम कम ही रहना चाहिए। अगर वॉल्यूम कम है तो ही वो कंसोलिडेट कर रहा है। अगर वॉल्यूम ज़्यादा होता तो यहाँ पे एक ना एक तरफ स्टॉक ज़रूर से निकलता या बहुत बड़े बड़े स्पाइक्स मारता, ये सब चीज़ें होती। खैर अब यहाँ पे बात करते हैं टारगेट के बारे में। तो बहुत सिंपल मैंने आपको जो बताया था, जो ये डिस्टेंस है, देखो वैसे तो आप यहाँ से भी देख सकते हो, ठीक है, कोई ये नहीं है, आप यहाँ से भी देख सकते हो, बट जहाँ से मोमेंटम आया हुआ है, एक्चुअल मोमेंटम जहाँ से आया हुआ है, एक्चुअल वॉल्यूम जहाँ से आया हुआ है, वहाँ से मैं चेक करूँगा। दिस इज़ 52%। मैं सेम चीज़ यहाँ अप्लाई कर दूंगा इस जगह पे कुछ इस तरह से, एंड आप देख सकते हो लगभग यहाँ पे हमारा जो टारगेट आ रहा है वो आ रहा है 598, 600 के आसपास। तो हमारा जो टारगेट है यहाँ पे 600 का टारगेट है, ठीक है। और अगर आप परसेंटेज बेसिस पे देखोगे कितना परसेंट हो रहा है, तो इसको मैं जो है अभी करंट प्राइस पे ला देता हूँ, तो अराउंड 25 टू 28%, 25 से 30% गेन्स आपको यहाँ पे आराम से देखने मिल सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे थोड़ा पोजिशनल जा सकते हो, आप स्विंग में भी देख सकते हो, ठीक है। इसे आप थोड़ा माउस में शायद कोई दिक्कत आ रही है, खैर यहाँ पे आप इसे स्विंग में भी देख सकते हो एंड पोजिशनल में भी देख सकते हो, आपकी जैसी इच्छा, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या रहने वाला है, तो बहुत सिंपल है, जैसे मैंने आपको बताया ये बॉक्स है और इस बॉक्स के बाहर ब्रेकआउट आएगा तो ही मोमेंटम आएगा। अगर इस बॉक्स से स्टॉक बाहर निकल जाता है नीचे की तरफ, नीचे की तरफ स्टॉक निकल जाता है, सिंपली मीन्स दैट कि यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं एक आ, ओके यहाँ पे लगाता हूँ। एंड ये जो आपको बॉक्स का लास्ट एंड दिख रहा है, इसके नीचे स्टॉक अगर निकल जाता है जो कि अराउंड 7.5% के आसपास आता है, और इस बॉक्स के नीचे, एक सेकंड, इस बॉक्स के नीचे अगर क्लोजिंग हमें मिल जाता है एंड कंफर्म हो जाता है, रेड कैंडल में क्लोजिंग रेड कैंडल में कंफर्म हो जाता है, तो मैं यहाँ पे एग्जिट कर दूंगा, जो कि हमारा बैठेगा अराउंड 7.52%, साढ़े सात परसेंट का। इसीलिए स्विंग में भी आप देख सकते हो, स्विंग में थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस है, बट पोजिशनल में यहाँ पे 7.5% is very decent, very good stop loss. और आप टारगेट भी देखो कितना बड़ा टारगेट आ रहा है, 30% के आसपास का, अराउंड 30% का आपका टारगेट आ रहा है, और सिर्फ 7.5% का आपका जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस आ रहा है। तो आ, मुझे काफ़ी अभी इंटरेस्टिंग लग रहा है। अब आगे आने वाले देखो, और रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी लगभग one is to three point five से भी ज़्यादा है, one is to three point seven के आसपास का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आ रहा है। तो आप ज़रूर से इसे स्टडी करना, थोड़ा ऑब्जर्व करना, इसे रिसर्च करना, इसके ऊपर एनालिसिस करना, आपको जो सही लगता है वही करना। एंड uh, बाकी मैं आपको अपडेट करता रहूँगा सभी चीज़ों पर कि क्या करना है, कब कैसे क्या हो रहा है, ये सब कुछ। इसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। एंड करते हैं वीडियो को। फिर मैं आपको बता रहा हूँ किसी भी तरह का कोई कॉल टिप रिकमेंडेशन नहीं है, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है, तो इस बात का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद एंड thanks for watching.